विख्टेर गुर्गुल नमस्कार दोस्तों जिर्टर गुर्गुल मैं मैं श्रीकान ताप लोग सब विए से स्वाइब करता हूं दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे एक बहुत ही महत्वण टॉपिक हो है भारतिय बैंकों के बारे में और उन से जुड़े सारे महत्वण श पूछा जा सकता है सबसे पहले पूछा जा सकता है कि किसी बैंक का जो है सबसकी कोई एक्सवाइज बैंक है तो उसके CEO कौन है cmd कौन है या चेर्में कौन है उस बैंक का मुख्याले यानि हेटक्वाटर कहां पर है फाउंड़े मतलब ऑग कब उसकी स्तापना हुई थी फ पूछा जाता है एक और चीप पूछा जाता है कि उस बैंक से जुड़े इंपॉर्टेंट स्कीम से उसके बारे में पूछा जाता है तो मैं इसमें यह कवर नहीं करूँगा आप लोग अगर मुझे कमेंट करते हैं तो मैं मैं जरूर उनका अलग से एक वीडियो बना दू होगा कि कौन से बैंक के कौन से इंपॉर्टेंट स्कीम चल रहा है 2018 में तो आपको समझ में आ गया कि किस तरह से प्रशन पूछे जाता है तो चलिए दूस्तों सुरू करते हैं सुरू करने से पहले आपको बैंक के बारे में टैच अप करवा दे कि आखे बैंक के स्ट्रक् गो करती है इसके बाद आती है पाबिक सेक्टर बैंक इते चेंटर बैंक से भारत में और प्राइवे …शिटम में तो मुमबई महालस्ट्रAH में है कब इस के स्टापना हुई ती थे बहुत important है एक अप्रेल 1935 में इसके स्थापना हुई थी मतलब अभी से 83 साल पर ले उसके governor कौन है अभी हम लोग की Reserve Bank of India के बहुत important है जिसे आप लोग देख पार है उर्जित पटेल हम लोग के भी currently governor है किसके Reserve Bank of India के इसके अलब अगर उप governor के बारे में पूछ लिया जाए तो SS मुंद्रा विरल आचारी एन एस विश्वनाथन और बिभी पुर्षाद कानुन गो जो है अभी क्या है उप governor है Reserve Bank of India के इसके अलब जितने भी exam से मैंने देखा है सब में पूछा जा रहा है कि bank rate कितना है आप लोग देख पार रहे हैं यह जो डाटा है यह मार्च 2018 का है ठीक है आप लोग देख सकते हैं bank rate कितना है 6.25 चल रहा है रेपो रेट 6% है reserve में reverse रेपो रेट है 5.75% है CRR कितना है SLR कितना है base rate कितना है यह सारे आप लोग एक बार go through कर लिए बहुत ही important है छोटी छोट में बहुत ज़्यादा यह सारी चीजी पूछी आती है अब हम लोग मूब करते हैं public sector bank की और तो public sector banks में सबसे बड़े bank बात करते हैं State bank of India के इंडिया के chairman कौन है रजनिस कुमार headquarter कहा है उसका मुंबई में है और founded कब हुआ था उनका एक जुलाई 1955 को हुआ था उसका foundation State of bank of India का punchline क्या है the nations banks on us इसका punchline है आगे बढ़ते हैं next है इलाबाद bank इलाबाद bank का headquarter कहां पे कोल काता में है CEO कौन है उसका उर्षा अनंत सुब्रमेनम उनकी CEO है उनका कारिकाल है छे मैं 2017 से 13 अगस 2017 कारिकाल है कब foundation हुआ था इलाबाद bank का अगर पूछा जाए तो मैनेजिंग डिरेक्टर एक ही है चेर्मेन और मैनेजिंग डिरेक्टर कौन है CVR राजिंदरन जो है जैसे आप लोग देख पा रहे हैं चेर्मेन मैनेजिंग डिरेक्टर है foundation कब हुई थी जैसे बताया मैंने founded कब हुआ था वो 20 नवंबर 1923 को foundation हुआ था आंधरा बैंक की स्थापना भी थी अब दी से 94 आल पहले उसके founder कौन है जैसे मैंने बताया कि कुछ-कुछ में founder है तो उसके founder है भोगा राभी जो पट्टा भी सितारमया जो आंध्रा बैंक के कौन है founder है बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोग नोट कर लेजिए headquarter कहा है अंध्रा बैंक अगर पूछा जाए तो हैदराबाद में ह टैग लाइन ओफ आंध्रा बैंक है वेर इंडिया बैंक टैग लाइन अप अंध्रा बैंक वेर इंडिया बैंक नेक्स्ट है बैंक ऑप बरोदा बैंक ऑबरोदा का headquarter कहां पे है गुछ रात में बरोद्रा में तेक है उसके चैर पर्षन कौन है अभी रभी जो बैंक एट उनके CEO कौन है पी एस जैकुमार 2015 से अभी तक है उसके foundation कब हुई थी 20 जुलाई 1908 को हुई थी अर्थाथ अभी से लगवक 109 साल पहले foundation भी थी बैंक ऑप बरोदा का ठीक है उसके tagline के बारे में पूछा जाए कि उसका tagline क्या है यह तो punchline क्या है तो इंडिया इंडिया के जो दिन बंदू महापात्रा ठीक है दिन बंदू महापात्रा है बैंक ऑप इंडिया के M.D.O.C.O. हेटक्वाटर कहा है बैंक ऑप इंडिया का मुंबे में है और CEO तो मैंने बताए दिया दिन बंदू महापात्रा है 2017 से वह अभी तक कारे रहा थे और उसकी foundation क अगर पूछा जाए तो साथ सेप्टेंबर 1906 में foundation भी थी लगबग 111 साल पहले अभी से अगर उसके पंच लाइन या टेग लाइन के बारे में पूछा जाए तो relationship beyond banking पंच लाइन है बैंक ऑप इंडिया की अगली बैंक है बैंक ऑप महारास्ट्रा बैंक ऑप महारास्ट् सब्सक्राइब में और मेलजिंग डिरेक्टर है हेड़क वाटर बैंक ऑप महारास्ट्रा इस पूने एंड फाउंडेशन का भूई थे अगर पूछा जाए तो 1935 को बैंक ऑप महारास्ट्रा की फाउंडेशन हुई थी और इसके टैग लाइन पंच लाइन के बारे में के CEO और MD है Headquarter of Corporation Bank is Mangalore ठीक है CEO तो मैंने बताए ही दिया जैकुमार गर अगर पूछा जाए उसके founder के बारे में कि founder of Corporation Bank कौन है थे तो खान बाहदूर हाजी अब्दूल हाजी कसीम साहिब बाहदूर जो थे उनके founder थे और foundation कब हुई थी 12 मार्च 1906 में foundation हुई थी Corporation Bank की और थ प्रेमियर पब्लिक सेक्टर बैंक पंच लाइन ऑप Corporation Bank नेक्स्ट है Canra Bank Canra Bank के Chairman है टी एन मनोहरन और उसके MD और CEO है कौन स्री राकिश शर्माजी है Headquarter of Canra Bank बैंगलूरू में है और जैसे मैंने बता ही दिया कि CEO कौन है उसके राकिश शर्माजी है और उसके founder के बारे में अगर पूछा जाए तो Amimbal, Samba, Rao, Pi जो है founder थे किसके Canra Bank के एक बार और बता दो कि उसके foundation day के बारे में पूछा जाए कि कब उसकी स्तापना हुई थ तो Canra Bank Limited के स्तापना तो 1910 में हो गई थी पर 1969 में Canra Bank के स्तापना हुई थी अगर उसके पंच लाइन टैग लाइन के बारे में पूछा जाए तो टूगेदर वीकें इस दा पंच लाइन और टैग लाइन आफ केंडरा आफ आ उप नंक्स टैइज सेंट्रल बैंक ओफ इंडिया सेंट्रल बैंक उप इंडिया के चैर्मेंच रूपी और मेनजिक्टर क palate Renee राजीव रासी जी जिब्राइब बस में अरे स्ट्री लोग में발ाएं इनें इनल बैंक ऑप इंडिया Кरेंस रेंद्टर का हैं सेंट्रल bank of India की अगर उसके पंच लाइन या टेग लाइन के पूछा जाए तो सेंट्रल टू यू सिंस 1911 जिसे आप लोगों 1911 में फाउंडेशन हुई थी तो देट से ही पता चल रहा है कि 19 सेंट्रल टू यू सिंस 1911 ठीक है यह सेंट्रल बैंक ऑप इंडिया कुछ दोस्तों को यह कंफिजन रहता है कि यह जो सेंट्रल बैंक ऑप इंडिया है वो सेंट्रल बैंक है आता जैसे मैंने बताया है कि मुझता तीन डिविजन होते हैं बैंकों के प्राइबिट बैंक सेंट्रल बैंक और पब्लिक बैंक तो कुछ दोस्त चलिए बैंकिंग बहुत विए अब देना लेना सुरू करें सुरी दोस्तों नेक्ट सब्सक्राइब टीक है देना बैंक के पूछआज़े एक्जिक्यूटिव डिरेक्टर कोने तो स्री रमेश ऐस सिंग जैसा अपने पा रहे हैं वह एक्जिक्यूटिव डिरेक्टर हेड़ पांदसर जो थे तो दो ब्रदर तक एक फैमिली के कौन थे कुनिलाल डेवकरन नंजी और प्रांद लाल देवकरननंजी इन्हों नहीं मिलकर जो आई दिना बेंक का फाऊंडेशन किया था कब फाऊंडेशन किया था कब को तो यह आप स्याल के लिए एक टास्क है आपको बताना है कि देना बैंक को फाउंडेशिन कब वहाता के है कमेंट बोक्स आपNomie को किजिए डिना कि बाद बारी आती है आई डिवे बैंग की यान इंडेटिर स्टील डिवलप्मेंट benq हाई निया पंचलाइन क्या है banking प्वार टीवी में आप लोगों देखा होगा बहुत संदर आड आता है हाथी वाला आड जो आता है अप लोग्या यदोग और आएड़ीबैंक makes manhern justify और अगला च Carnegie वह है इंप हम प्रतीर लिए और कहँ है पालर again है चिन्ने में हैं इंडियन बैंक का जैसे मैंने बताई दिया किस और कराज जो है 18 मार्च 2017 से काई रहत हैं इंडियन बैंक में एज एमडी एंसी यो और फाउंडेशन का भी थी उसकी अगस्त 15 अगस्त सब्सक्राइब तो निश्यों साथ को फाउंडेशन हुई थी लगभग अभी से 110 साल पहले और उसके टेग लाइन यह था पंच लाइन क्या है यूर्ट टेक्निकल फ्रेंडली बैंक मतलब यूर्ट टेक फ्रेंडली बैंक इस इंडियन बैंक अगला बैंक है भारी भरकम बै अगर देख लिजिए गा बाकी मिक्थि तो जो पूछा जाता है वो MDS के बारे में पूछ तो MD n CEO कोन है उसके स्री आर सुब्रमाइन्या कुमार जो है MD CEO जैसे आप लोग देख पा रहे हैं यही है आर सुब्रमाइन्या कुमार ठीक है उसके हिटकोटर चिन्ने में है आर सुब्रमाइन्या कुमार उनके CEO है अगले बैंक बहुत चर्चे में है निरब मोथी की घोटाले के बाद बैंकिंग जो बहुत बड़ा घोटाला हुआ उसके बाद से वह है PNB यानि पंजाब नेस्नल बैंक पंजाब नेस्नल बैंक के M.D.O. CEO कौन है सुनिल महता जी हैं जो की छे मैं 2017 से कर रहे थे हैं इस पद्ध पे हेड़ कोटर और पंजाब नेस्नल बैंक के इस नियू डेली और अगर पूछा जाए कि फाउंडर कौन है किसके पंजाब ने जीठिया ने अनिका foundation किया था कब किया था मैं 1984 में सवह दो सो 1994 में किया था 1984 अठारो सोच्वारानवे में किया था 19 में अठारो सो च्राणवे यानि 1994 में इसका foundation किया था अगर इसके tagline या punchline के बारे में पूछा जाए तो the bank you can bank upon इसका tagline या पंच लाइन है bank of किसकी पंजाब यानि पंजाब national bank की अगला है पंजाब and sin bank ठीक है पंजाब का नाम हो और पंजाबी ना हो तो मजा क्या है sorry ठीक है तो MD और CEO कौन है किसके पंजाब and sin bank की तो जीत अंदर बीर सिंग जैसे आप लोग देख पार है इसके MD और CEO है और ED कौन है इसके फरीद एहमद जेन की ED है और headquarter कहाँ पे है पंजाब and sin bank का तो देली में है उनका founder किस ने किया था तो बीर सिंग जी ने किया था 24 जून 1908 यानि 1908 में अगर पूछा जाए उसके पंच लाइन या तो टैग लाइन के बारे में तो पंजाब and sin bank का पंच लाइन या तो टैग लाइन है where service is way of life where service is way of life is the punch line and tag line of Punjab and sin bank अगला है syndicate bank syndicate bank के CEO कौन है या तो चेर्मन कौन है चेर्मन है उनके अजय बीपीन नवाती जी बाकी CEO आप लोग देख लीजएगा executive director देख लीजएगा ठीक है और इसका headquarters कहां है मनिपाल में है और CEO तो जैसे मनें बताया था रेगो जी उनके CEO हैं फाउंडेशन का भूई थी 1905 में उडूपी में इसकी फाउंडेशन हुई थी और पाई ने इनका फाउंडेशन किया था दोस्तों मुझे पता है आपका सर घूम रहा होगा कि सर यह कितनी बोरिंग चीज़े कैसे याद होगा सरी चीज़े पर चाहिए तो थोड़ी से महनत करने पड़े दोस्तों क्या किजिए थोड़ा करना कि आपको तुरहन तुरहाएं को रिवाइस करते रहना है को तुरहन याद हो जाएगा कोई बड़ी चीज़ नहीं है और jsijds किस प्रशन हमीशा आते हैं इसी यारा इंड कोई जरूरी नहीं था और उसके पंच लाइन कि औरियंटल बैंक आपको मर्ज के सीयो और एमडी कौन है तो स्री मुकेश कुमार जैन जी उनके सीयो एन एमडी है हिट कौाटर उनका गुरूग्राम में है यसे मैंने बताई दिया मुकेश कुमार जैन उनके सीयो और एमडी है जो कि 15 जुलाई 2017 से काई रहते हैं अगर उनके फाउंडेशन के बारे में पूछा जाए कि कब फाउंडेशन हुआ था तो उन्निस फरवड़ी उनिस जो त्याल इसने एंजिन 43 और टैग लाइन के बारे में में पूचा जाए तो वेर इन्डेशन उसका पच्क लाइन और टैग Drink की और मेरे में व्ही के पूछा जाए तो पूछा जाए तो रवी खुछियन ठक्र जी इनके चैर मैंन और मेंनेजिंग डायिक्यर हैh हेड़ कौर्टर इसका कोलकाता में है 2015 स्री रवी किशन ठकर जी स्री ओ और एमडी के पोजिशन पे कायरत हैं और फाउंडेशन के बारे में बुचा जाए कि इसका फाउंडेशन किसने किया था यूको बैंक का तो घंसे आमदास बिल्ला ने किया था कब किया था 6 जैनवरी 19 प्रश्च चुक्ति आलेस में अर्थात अभी से लगबग 75 साल पहले उसके टैग लाइन या पंच लाइन देख लेते हैं यूगो बैंक का कौन है क्या है ओनर्स योर्स ट्रस्ट यो है उनका पंच लाइन है अगला है बिज्जेया बैंक यह एक बैंकिंग कंपनी है आरे स संक्रा नारायन जो है इनके अंडि ओस यो हें य्ट्वाटर में MAY हैं एक संक्राइब 2017 से और इसक्राइब और यह ँप्रकर रहा था है उनकीा फील्सर रेंग हैं उनकी ऊट्स में पहले है अगर उनके पंचल ओंच लाइन के पने पूछक रिंग कॉन को भीशन Chief करनेंगे की निए टीस में पूंडियोग। और पैंक ब्याइन व्हींति है इस ए भीकला के वटन्यू gonna यूनाइटर बैंक ऑप इंडिया एक फाइनसर स्विस कंपनी है उनका पाउनकुमार बजाज पाउनकुमार बजाज जी उनके इनका फाउनडेशन कब हुआ था यूनाइटर बैंक ऑप इंडिया की अगर पूछा जाए तो 1950 में हुआ था मतलब अभी से लगवग 68 साल पहले उनके फाउंडर कौन थे किन्होंने संस्तापना की थी किसकी यूनाइटर बैंक ऑप इंडिया की तो नरेंद्र चैंदर दत ज अगला बैंक है वो है यूनियन बैंक ऑप इंडिया यूनियन बैंक आफ इंडिया के मैनेजिंग डेक्टर और सी बैं Betsy कौन है शरी राजकरण रैं जी अनके मैनेजिंग डियाक्तर सी Amp राजखरेंजी ने कब सबत ग्रण किया था एक जुलाई 2017 में किया था उनकी फाउंडेशन कब वी थी किस बैंक की यूनियन बैंक अप इंडिया की 11 नॉबर 1919 में इसके फाउंडेशन में थी मतब लगबग अभी से अन्थाइंटाइंबी साल पहले तो अगर उसके पंच लائन या टी cheating कि यूनियन बैंक उप उसके बाद जिंदगी सेटल ठीक है पस थोड़ा सा कस्ट किजी और अगर आईस मैं बता सकता हूं कि 10 घंटे करके अगर 10 मंत आप कर लेते हैं तो आप आईस तक क्लियर कर सकते हैं ठीक है इंडिया का जो टफस्ट एक्जाम माना जादा है आईस वो भी आप आसानी से क्लियर कर सकते हैं छे मैंने कोई भी एक्जाम दस मैंने आईस एक्जाम क्लियर है आपका तो थोड़ा सा मेहनत किया और एक बात आप लोग देखिएगा रियलाइस किजिएगा कि अगर आप लोग मेहनत करते हैं अच्छे से दिल से बिना चीटिंग के तो उसके बाद जो सफलता म है एक्सिस बैंक के तो सिखा शर्मा जी हैं उनके चैर्मेन कौन है तो संजीब मिश्रा है यह सिखा शर्मा है आप लोग देख पा रहे हैं यह एमडी और सी यह हैं किसकी एक्सिस बैंक की उसके फाउंडेशन कब हुई थी 1993 में हुई थी एज यूटी आई बैंक उस वक्त रहा डाता है इसका बढ़ती का नम जिंदगी इस एक्सिस बैंक नेक्स्ट इस एसटी अपसी बैंक अधितियपूरे जी इनका मुंबई में हैं फाउंडेशन हुआ था उनीशो चौरानवे में और टैग लाइन है वी अंदरस्टेंड यूर वाल्ड इस टैग लाइन ऑप स्टी अपसी बैंक आप क्या किजिए दोस्तों कि इस तरह से वन्टू करके ठीक है वन्टू करके सारे बैंकों के नाम एक साइ यहां फाउंडेशन का लिस्ट बना लेजिए ठीक है और जब एक चीज़ आद रखिए कि यह फाउंडेशन डे का लिस्ट हमेशा आप लोग कैसे बनाई है कि बढ़ते क्रम में बना लिजिए कि सबसे पहले जिस बैंक का फाउंडेशन हुआ ता उसके रखिए देरे देर करके तो आपको याद करने में आसानी होगी इसे प्रशन भी पूछा जाता है कि सबसे पहले किस बैंक का फाउंडेशन हुआ था फाउंडेशन आप लोग जरूर मुझे कमेंड बस पर कमेंड कीजिए ठीक है और अपना लिस्ट जरूर से बना लेजिए कैसे बनाई यह फ पांच पर दस पर देखते हैं यह अराम से याद हो जाएगा और एक्जाम में इसे प्रशन आने ही आने हैं आप लोग विश्वास रखेंगे अगला है आई सीए बैंक आई सीए बैंक के चैर्मन है मिस्टर एमकी शर्मा और एमडी और सीओ इसी के बारे में ज़्यादा प फाउंडेशन कब हुई थी 1994 में फाउंडेशन हुई थी ऐसी ऐसी बैंक की और अगर उसके पंच लाइन के बारे में पूछा जाए तो हम है ख्याल आपका अगला है करूर वेशवषया बैंक करूर बैशाबंत के चैर्मन है भी सवामिनातन जी जैसे अब लोग देख पा रहे हैं उसके फाउंडिशन हुई द्षर बैंक की नी शह 16 में में जो की हेटकवार काहा है करूर में ही है जिसके नाम सी ये बैंक का पड़ा है करूर वेशाबंक करूर कहा पर है दोस्तों तमिनाडू में अगर उसके पंच लाइन के बारे में पूछा जाए तो स्मार्ट वेटू बैंक इस दा पंच लाइन आप करूर वेशाबंक नेक्स्ट इस कोटक महिंद्रा बैंक कोटक महिंद्रा बैंक के चैर्मेन कौन है तो संजे आचारिया जी है वह ज्यादा नहीं पूछा जाता है ज्यादा पूछा जाता है इनके वाइस चैर्मेन और अमडी के बारे में उद्धे कोटक जी उनके वाइस चैर्मेन है और याद कभी थी कोटक महिंद्रा बैंक की 2003 में वी थी और अगर उसके पंच लाइन टेग लाइन के बारे में पूछा जाए तो लेट्स मेक मने शिंपल इस टेग लाइन आफ कोटक महिंद्रा बैंक लास्ट वर्ट नॉट डालेस्ट चैन के सांस आई आपको वह है यस बैंक यस बैंक के चैर्मेन है असोक चावला जी और एमडी सीओ बहुत इंपॉर्टेंट है यस बैंक के बारे में बहुत पॉपुलर है वह है राना कपूर हेड़कौर उनका मुंबई में हैं सीओ 2004 सी कहिदत है राना कपूर जी और फाउंडर भी राना कपूर ही है उनकी टैग ला तो में ज्यादा कुशें नहीं दोंगा मैं समझ रहा हूं आप थोड़ा डायड हो गया है थोड़ा मैं 2-4 कुशें दे देता हूं आप लोग कमेंट किजी किया इनका अंसर होगा इनपॉर्टेंट है इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कुश्यन है कि आप लोग पढ़ सकत देगा मुझे कमेंट बॉक्स में ठीक है अगला प्रशन है कि इंपरियल बैंक बाद में नैसलाइज होने के वाए उसे किस नाम से चेंज कर दिया गया आपको बताना है नीचे लिए के आफसंस में से कुशन नबर टू है थर्ड कुशन है पंजाब नेशनल बैंक कब स्ट से पहला कमर्शल बैंक है आपको बताना है यह कोशन नंबर होड़ है ठीक है दोस्तों आप जरू मुझे कमेंट बस पर कमेंट कीजिए ऐसे ही प्रशन एक्जाम में पूछी जाते हैं इसलिए मैं बता रहा हूं आपको इस तरह से क्वेशन क्या आपको प्रक्टिस करना है और अगर आप कहिए गया तो मैं एक अलग से वीडियो बना दूँगा जिसमें इस तरह से कोशन में कबर कर दूँगा और उनका अंसर भी में बता दूँगा आप मुझे ज़रू कमेंट कीजिए नेक्ट कोशन किस तरह से पूछा सकता है कि स्टेट बैंक आप इंडिया आपको बताना है बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है और मैं ज्यादा कुशिन नहीं कवर करूंगा और ना मुझे पता है आप छोड़े के भाग जाएंगे तो आप लोग जरूर मुझे आंसर कमेंट कीजिए और अगर आप लोग चाहते हैं मैं इनका अंसर साथ में और व